दोस्तों, अगर आप Paytm wallet use करते हो और आपके Paytm wallet में कुछ बैलेंस है बट वो बैलेंस जो है अब आपको आपके Bank account के अंदर मूव करना है, तो वो आप कैसे कर सकते हो ये बताने वाला हूँ। चैनल पर अगर आप नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों, Paytm wallet से Bank account में पैसे ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले Paytm application open करके login कंप्लीट कीजिए। इसके बाद में दोस्तों आपको सिंपली जाना है वॉलेट ऑप्शन के अंदर। अब यहाँ पे होम पेज पे मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे, बट हमें वॉलेट से पैसे ऐड करने तो सिंपली वॉलेट ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे जो भी आपका करंट वॉलेट बैलेंस होगा वो आप चेक कर पाओगे। अब यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो कुछ ऑप्शंस आपको विजिबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे पे का ऑप्शन है, तो स्कैन करके आप वॉलेट से ही पेमेंट भी कर सकते हो। और यहाँ पे ट्रांसफर टू बैंक का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, यानी कि वॉलेट से आप आपके Bank account के अंदर जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पे ट्रांसफर टू बैंक सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में कितने रुपए आपको बैंक के अंदर ट्रांसफर करने हैं आपके वॉलेट में से, वो अमाउंट यहाँ पे एंटर करना है। अब क्योंकि हमारा बैलेंस यहाँ पे है तो हम यहाँ पे वो डिजायर्ड अमाउंट जो है एंटर कर देंगे जितना हमें ट्रांसफर करना है। अमाउंट एंटर करने के बाद यहाँ पे सिंपली प्रोसीड ऑप्शन पे टैप करना है। और इसके बाद दोस्तों अगर आपने कोई Bank account ऑलरेडी सेव किया होगा इसके अंदर तो वो इसी तरीके से विजिबल हो जाएगा, आप डायरेक्टली सिलेक्ट करके उसके अंदर ट्रांसफर कर सकते हो। बट अगर आप पहली बार कर रहे हो तो यहाँ पे ऐड न्यू का ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो वो सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर एंटर करना है बैंक का, आईएफएससी कोड एंटर करना है, अकाउंट होल्डर का नाम एंटर करना है और सिंपली प्रोसीड ऑप्शन पे टैप करना है। तो दोस्तों मैंने बैंक डिटेल्स यहाँ पे एंटर कर दिए हैं, प्रोसीड ऑप्शन पे टैप करेंगे। इसके बाद में अगर आपको पॉपअप मैसेज इस तरीके से आ जाता है और कहा जाता है कि आपका Bank account आपको री एंटर करना है, तो यहाँ पे अकाउंट नंबर एक बार फिर से दोबारा से एंटर कर दीजिए। तो यहाँ पे हमने अकाउंट नंबर एंटर कर दिया है, कंफर्म पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो फाइनल पेज आ गया है। तो आपके वॉलेट से आपके अकाउंट में पैसे जाने के लिए फाइनल कंफर्मेशन होगा, कितना अमाउंट हम ट्रांजैक्ट कर रहे हैं ये दिखा देगा, चार्जेस कितने लगने वाले हैं। अब ये जीरो प्रोसेसिंग फ़ी चार्ज करता है, तो यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा पैसे चार्ज नहीं होंगे। तो यहाँ पे टोटल अमाउंट दिखाएगा, प्रोसीड पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको आपके रजिस्टर्ड नंबर पे ओटीपी रिसीव होगा दोस्तों, जो यहाँ पे आपको एंटर करना है और उसके बाद में आगे बढ़ जाना है। ओटीपी एंटर कर दिया है दोस्तों, सिंपली कंफर्म ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे कंफर्म ट्रांजैक्शन करना है, तो एक वन टाइम पासवर्ड दोबारा से यहाँ पे रजिस्टर्ड नंबर पे रिसीव होगा, तो वो भी एंटर करना है। यहाँ पे ओटीपी मैंने एंटर कर दिया है, वेरीफाई पे टैप करेंगे और आप देख सकते हो यहाँ पे पैसे जो है सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुके हैं। डिटेल्स चेक करने के लिए व्यू डिटेल्स पे टैप कीजिए, तो किस अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए हैं सारे डिटेल्स आपको यहीं पे मिल जाएंगी। तो बस दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको Paytm wallet से आपके Bank account में पैसे ट्रांसफर करने हैं, वो भी विदाउट एक्स्ट्रा चार्ज। वीडियो अगर अच्छा लगा है लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.